दोस्तो इस वीडियो में मैं आपसे शेर करना चाहता हूँ एक tried and tested method जिससे आप सिरफ 10 मिनट में अपनी body को detox कर सकते हैं ये एक असान लेकिन असरदार टेकनीक है जो हमारे ग्रंतों में वरनित है और जिसे प्राचीन काल से ही शरीर में जमी गंदगी को निकालने के लिए अजमाया जाता रहा है आज modern science भी इसके हैरान कर देने वाले benefits का लोहा मान चुकी है तभी तो ये western countries में इतनी popular हो रही है इस तकनीक को रोज practice करने से 30 से भी जादा बिमारियां जड़ से खतम की जा सकती है इससे acne, arthritis, asthma, insomnia, PCOD, constipation, migraine असानी से ठीक हो जाएगा सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये इतना easy है सिर्फ एक ingredient के साथ एक detox की कीमत एक multi vitamin tablet से भी सस्ती है मुझे इस टेकनीक के बारे में दो साल पहले ही पता चला और तब से मैं इसे रोज कर रहा हूँ मुझे जो इससे benefits होए हैं वो हैरान कर देने वाले हैं सो दोस्तों अगर आप भी अपने शरीर में जमी गंदगी को निकाल बाहर करना चाहते हैं तो देखते रहिए इस वीडियो को हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो फिट्ट्यूबर हिंदी डीटॉक्स करने से पहले ये जान लें कि आखिर डीटॉक्स करने की जरूरत क्यों हैं आज के modern lifestyle में हम polluted air inhale करते हैं हम अकसर ही fast food, fried food, processed food, packaged food खाते हैं ऐसे foods जो directly हमें nature से नहीं मिलते वो हमारे शरीर के लिए पचाने काफी मुश्किल हो जाते हैं तब ये हमारी आंतों में जाकर चिपक जाते हैं जहां वे सड़ते रहते हैं वो sandwich जो आपने एक साल पहले खाया हो शायद आज भी आपकी आंतों में चिपका पड़ा हो दोस्तों जब ये ही toxic waste blood के थुरू बाकी organs की तरफ पहुँचता है तो दिक्कते शुरू हो जाती हैं अगर ये windpipe को block करें तो अस्थमा, अगर आंतों में जाकर चिपके तो constipation ये ही अगर skin की layer पर आजाए तो act में इसलिए अगर आप इस शरीर में जमी गंदगी को बाहर नहीं करेंगे तो आप health problems को ही invite कर रहे हैं खेर बहुत हुआ ये lecture सवाल ये है कि शरीर में जमें इस toxic waste को बाहर कैसे निकालें दोस्तों सबसे असान तरीका है oil pulling जी हाँ, oil pulling रोज सुबा उठकर खाली पेट एक बड़ा चम्मच oil का अपने मूँ में डालें आप नारियल का तेल, तिल का तेल या कोई भी और कच्ची घानी oil यूज़ कर सकते हैं मैं अकसर नारियल तेल यूज़ करता हूँ इस oil को 10-20 मिनट तक मूँ के अंदर चारों तरफ घुमाएं जादा टाइम है, कोई बात नहीं oil pulling करते हुए आप कोई book पढ़ सकते हैं अपना breakfast पना सकते हैं, backpack कर सकते हैं या जो भी आप चाहें बस फिर oil को बाहर थूख दे end में यही oil सफेज सा हो जाएगा और ना ही सिरफ मूँ के, बलकि शरीर के बाकी हिस्सों की भी गंदगी बाहर निकालेगा सुनने में अजीब लग रहा है let me explain दोस्तो जब आप oil और पानी को mix करते हैं तो वो mix नहीं होते लेकिन जब आप oil को oil में mix करते हैं तो वो बड़ी असानी से mix हो जाते हैं हमारे शरीर में जमी गंदगी, बैक्टीरिया वगारा भी fats, lipids में ही cover होते हैं basically जब हम oil pulling करते हैं तो oil एक बड़े magnet की तरह वर्क करता है और मुँ में सारे विशैले पदार्थों को अपने साथ चिपका लेता है और जब हम इस oil को थूख देते हैं तो ये सारी गंदगी भी बाहर निकल जाती है मज़े की बात तो ये है कि oil pulling ना ही सिरफ मुँ के बलकि पूरी body के toxins बाहर निकालती है इसका reason ये है दोस्तों की हमारी जो जीब है ये शरीर के बाकी organs जैसे की kidneys, heart, lungs, small intestine, spine के साथ veins के through connected होती है जी हाँ क्या आपको याद है कि जब आप डॉक्टर के पास check-up के लिए जाते हैं तो वो आपकी जीब बाहर निकालने के लिए आपको कहते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि मूँ internal body का शीशा होता है आयरुवेद के अनुसार जब आप oil pull जिसे गंडुश क्रिया भी कहते हैं करते हैं तो oil आपकी पूरी blood stream से toxins को खीच लेता है इसलिए ऐसा कहा गया है कि गंडुश क्रिया जितनी जाला दिर तक की जाए उतना ही फाइदा होता है खेर शुरुवात में आप पांच मिनट के लिए भी कर लें तो उतना ही काफी है धीरे धीरे 25, 30, 45 या तक की एक घंटे के लिए भी की जा सकती है अगर मैं अपना personal experience share करूँ तो आपको अपने गले की तरफ एक pressure सा feel होगा जैसे एक suction tube होती है इस तरह से oil pulling शरीर में जमी पुरानी गंदगी को भी निकाल बाहर करता है अब दोस्तों क्यूंकि toxins आपके body में से बाहर निकल चुके हैं जो benefits आपको इससे होंगे वो अद्बुत है obviously oral health से start करते होए दोस्तों oil pulling almost सभी मूँ की problems के लिए एक रामबान इलाज है आप बस problem का नाम लो उपर से ये naturally आपको देता है सफेद दांत, fresher breath, pink lips और gums और दोस्तों क्या आपने notice किया कि जो 10-20 मिनट तक आप oil को अपने मूँ के चारो तरफ गुमाएंगे वो actual में आपके facial muscles की exercise होगी oil pulling से नाहीं सिर्फ आप एक acne free clear glowing skin पाएंगे बलकि आपकी jaw line भी improve हो जाएगी क्यूंकि oil pulling से digestive tract में चिपकी हुई गंदगी भी बाहर हो जाती है तो constipation, gas और acidity जैसी digestive problem से आपको छुटकारा मिल जाएगा यही नहीं documented evidences हैं कि सिर्फ oil pulling को ही अपनी daily lifestyle में add करने से लोगों ने arthritis, asthma, insomnia, hypertension, migraine से भी राहत पाली दोस्तो बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर आपका शरीर अंदर से साफ है तो फिर चाहे कोई भी health problem हो वो टिक ही नहीं सकती और oil pulling exactly वही करता है शरीर में सड रही गंदगी को बाहर करता है आयरुवेट के अनुसार गंदुश क्रिया से mind stimulate होता है और senses strong मुझे personally oil pulling करने के बाद हमेशा energy level में increase महसूस होता है दोस्तो reports ऐसी भी बाहर आई हैं कि लोगों ने सिर्फ oil pulling के दम पर अपने premature grey hair को काला कर लिया fat loss तो जैसे इसका एक positive side effect ही है कोई भी oil pulling कर सकता है actually सभी को करनी चाहिए oil pulling के कोई भी side effects नहीं है बस आपको इतना ही ध्यान रखना है कि oil को अंदर ना निगलें obviously because उसमें toxins accumulate हो जाते हैं खेर कभी ऐसा हो भी जाएं तो घबराएं नहीं दुबारा oil pulling कर लें और हाँ oil को कभी भी sink में ना थूकें क्योंकि इससे pipes की clogging हो सकती है कहीं मिट्टी पर, dustbin में या किसी paper towel में थूकें दोस्तों मुझे oil pulling के बारे में सबसे जादा जो चीज पसंद है वो यही कि इसकी reward to effort ratio बहुत आई है बस दिन भर में 10 मिनट अगर आप इस पर लगाएंगे तो जो इसके benefits होंगे वो आप देखकर हैरान हो जाएंगे और वो 10 मिनट इसको करते हुए आप कोई और काम भी इसके साथ कर सकते हैं और क्या चाहिए इसके पीछे की science को जानकर आप इतना तो समझी गए होंगे कि जो oil pulling कर सकती है वो एक tooth brush कभी नहीं कर पाएगा वैसे मैं आपको brush बंद करने के लिए नहीं कह रहा बस पहले oil pulling जरूर कर लें रोज सुबा उठने के बाद पहले पानी पिएं fresh हो जाएं और फिर oil pulling करें बस इतना साही करना है आपको अपने शरीर को अंदर से साफ करने के लिए जरूर ट्राइ करें दोस्तों जैसे oil pulling toxins को अंदर से बाहर निकालती है वैसे ही M caffeine का naked and raw coffee body scrub आपके शरीर के बाहर की गंदगी को निकालता है सबसे अच्छी बात ये है कि M caffeine का ये pure Arabica coffee based body scrub बना है 100% toxin free ingredient से company का दावा है कि इस body scrub को हफते में सिर्फ दो बार ही यूज़ करने से आप dead skin cells और बाकी impurities को बाहर निकाल सकते हैं ये एक बढ़िया exfoliator है जो tanning भी reduce करता है इसे यूज़ करने के लिए बस थोड़ा सा scrub ले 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 और नहाते हुए अपनी wet skin पर circular motion में एक मिनट के लिए scrub करें और फिर धो दें दोस्तों क्यूंकि ये body scrub है आप इसे face पर यूज़ ना करें M.Caffeine के coffee body scrub में coconut oil डाला गया है जिससे ये आपकी skin को भी dry नहीं होने देगा इसकी खुश्बू भी काफी अच्छी है 100% natural है तो दोस्तों M.Caffeine का raw and naked coffee body scrub खरीदने के लिए description box में दिये link को क्लिक कीजिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको इस वीडियो से फाइदा हुआ होगा अगर हाँ तो प्लीज अपनी support दिखाईए और like बटन को ज़रूर क्लिकीजिए next आप इस topic पर वीडियो देखना चाते हैं comment कीजिए अब आप मेरे काम को Patreon पर भी support कर सकते हैं ताकि मैं ऐसी ही वीडियो आपके लिए लाता रहा हूँ प्लीज इस चैनल को subscribe करना मत भूलना, bell icon को भी दबा देना ताकि जब भी मैं अपनी अगली वीडियो डालू आपको पता चल जाए आप मुझे Instagram पर भी follow कर सकते हैं जहां मैं regularly Q&A sessions करता रहता हूँ My name is Vivek, I thank you so much for watching